Hello future doctors, welcome to ATP Star Kota. I am Suryabhan Singh Rajput. और जो neet 2022 के एस्पिरेंट्स हैं, मैं उनके लिए एक बहुत ही बेहतरीन सा सेशन लेके आया हूँ। वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। जो आपकी Physics की समस्या है ये वीडियो के अंत तक जाते जाते बहुत हद तक रिजॉल्व हो जाएगी। तो मैं आपके लिए वो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स लेके आया हूँ हर एक चैप्टर से, जिनको आप मिस नहीं कर सकते हैं। यकीन मानिएगा, अगर आपको अच्छा स्कोर करना है तो इन टॉपिक्स को मिस मत करिएगा। मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के भी नाम बताऊंगा कि उन चैप्टर्स को तो आपको पूरा ही पढ़ना है, राइट एवरीवन। तो ध्यान से इस वीडियो के साथ जुड़े रहें और अंत तक जरूर बने। चलिए तो वीडियो की शुरुआत करते हैं फ्यूचर डॉक्टर्स। तो सबसे पहले टॉपिक जो है, the topics you can not miss for NEET 2022। Actually होता क्या है, neet aspirant जो होता है जब वो प्रिपरेशन कर रहा होता है Physics की, या फिर जब उसको रिवाइज करने की कोशिश करता है, तो वो अपने दिमाग के अंदर एक सेट नंबर सोच लेता है कि भैया मुझे इतने नंबर चाहिए, उसके लिए मुझे इतने चैप्टर्स करने चाहिए। पर ये एक गलत आइडिया है, एक गलत टैक्टिक है। आपको एटलीस्ट सारे टॉपिक्स करने चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि जो यूनिट आप छोड़ के जा रहे हो उसका सवाल बहुत ही लो लेवल का आ जाए, तो आपको फिर बाद में लगेगा अरे यार ये तो फॉर्मूला बेस्ड सवाल था, पढ़ लिए होते, फॉर्मूला लगा लिए होते तो हो गया होता। तो इसी चीज को मैं अवॉइड करने के लिए वीडियो लेके आया हूं, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला टॉपिक आता है वेक्टर्स, ठीक है। तो वेक्टर्स का आप जरूर पढ़ें, एक दो प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं वेक्टर से। और वेक्टर्स पढ़ना इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका एप्लीकेशन बहुत है आने, राइट। तो एज अ इंडिपेंडेंट चैप्टर अगर आप वेक्टर को लेके चलते हैं तो इस बात का आपको बहुत अच्छे से ख्याल रखना है क्या कि बेटा आप कुछ भी मिस ना करें वेक्टर में, खासकर रेजोल्यूशन ऑफ वेक्टर्स पे आप बहुत अच्छे से ध्यान दें। किसके ऊपर ध्यान देना है? रेजोल्यूशन ऑफ वेक्टर्स पे। चलिए आइए, let us move on to the next chapter और यूनिट कॉल्ड काइनेमेटिक्स। काइनेमेटिक्स में मैंने तीन पॉइंट को मार्क कर रखा है। देखिए, हो सकता है आपको काइनेमेटिक्स पूरी आती हो अच्छे तरीके से, लेकिन मैं बस ये बताना चाह रहा हूं, जताना चाह रहा हूं कि ये तीन टॉपिक बिल्कुल ना छोड़े। काइनेमेटिक्स में सबसे पहला टॉपिक है फंक्शन एंड ग्राफ्स। जैसे आपको एस दे रखा हो, वी दे रखा हो, ए दे रखा हो और कुछ और वेरिएबल्स पूछे हो, या फिर किसी टाइम पे आपको वेलोसिटी, डिस्प्लेसमेंट या एक्सेलरेशन निकालने को बोला गया हो, that with the help of differentiation and integration we can usually find it out. तो मेक श्योर करें आप फंक्शंस और ग्राफ के बारे में, ठीक है, बहुत अच्छे से आना चाहिए आपको, ना। ग्राफ में भी आपको एरिया अंडर कर्व पता होना चाहिए किससे क्या मिलता है। इसके सवाल एकदम स्ट्रेट पूछे जाते हैं और बहुत इजी प्रश्न होते हैं, so don't miss this one. Moving on to motion under gravity के प्रॉब्लम। सिंपली बॉल को उछाला या दो बॉल को उछाला या फिर कुछ सेकंड्स के बाद बॉल को उछाला, तो कब जाके मिलेंगे, कहाँ जाके मिलेंगे, हाँ या ना, या फिर कितना समय बीत चुका होगा, ये सब चीजें रहती हैं। तो मोशन अंडर ग्रेविटी के प्रॉब्लम आप अच्छे से करें। प्रोजेक्टाइल मोशन में मैं स्पेसिफिकली बोलूंगा ग्राउंड प्रोजेक्टाइल को बहुत अच्छे से कर लें, दो चार जो फॉर्मुलेज हैं उनको बहुत अच्छे से देख लें, उनके प्रॉब्लम प्रैक्टिस कर लें। तो ये तीन topic never miss it. NLM और फ्रिक्शन होल सोल की अगर मैं बात करूं, ध्यान सुनना, ये अपने आप में एक कंप्लीट टॉपिक है, इसके अंदर ऐसा कुछ स्पेशल नहीं है या फिर ऐसा कुछ अनस्पेशल टाइप का नहीं है। पर मेक श्योर करें आप अगर एनएलएम की पढ़ाई कर रहे हैं तो आप स्प्रिंग्स के बारे में जरूर यहां पे एक ऐड कर लें, स्प्रिंग्स।
स्प्रिंग के बारे में आपको सवाल बहुत अच्छे से आने चाहिए, खासकर spring balance and cutting of string. Spring आपको बहुत अच्छे से आना चाहिए, स्प्रिंग बैलेंस, ठीक है, और वेइंग मशीन के जो प्रॉब्लम होते हैं, लिफ्ट के अंदर ऊपर जाती है तो क्या होता है, नीचे जाती है तो क्या होता है। Did you guys get it और not? Weighing machine, spring balance, spring and problem on second law. Simply क्या दिया जाए आपको, टेंशन निकालने को बोल दिया जाए, इस पर टेंशन कितनी होगी, राइट। तो इस टाइप के प्रॉब्लम आपको बहुत अच्छे से आने चाहिए। Now moving on to the next unit that is called work, power and energy. Work, power and energy अपने आप में ही एक बहुत ही बड़ा चैप्टर नहीं है बिल्कुल भी, लेकिन अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। इस चैप्टर को अगर आपने अच्छे से नहीं कर रखा है तो कई चैप्टर के कंसेप्ट जो होते हैं इससे कनेक्टेड होते हैं, and then at some point of time if you are not done with work, power and energy in a crude manner, then you might face some issues in another chapters. तो मेक श्योर करें आप वर्क पावर एनर्जी में आप ये दो चीजें बहुत अच्छे से सीखें बेटा, that is mechanical energy conservation and total energy conservation. खास करके वो वाले प्रॉब्लम जो इंक्लाइन पे होते हैं, फ्रिक्शन में भी मैं आपको बताऊंगा, फ्रिक्शन ऑन एन इंक्लाइन का बहुत अच्छे से ध्यान रखें। यहाँ पे ऐड कर लीजिएगा एक और topic that is called friction on an incline, on an incline. Make sure करें आप फ्रिक्शन ऑन एन इंक्लाइन जरूर देख के जाए। Now moving on to the circular motion. Circular motion में हॉरिजॉन्टल सर्कुलर मोशन और वर्टिकल सर्कुलर मोशन, ये दोनों को बहुत अच्छे से देख ले। बहुत सिंपल सिंपल से सवाल होता है। टेंशन कितनी होगी, किस टेंशन पे टूट जाएगा, या फिर vertical circular motion minimum velocity कितनी होगी कि ये लूपिंग करे, या फिर किसी एंगल थीटा पे कितनी टेंशन होगी। ये जो चार पांच प्रकार की वैरायटी होती है, मेक श्योर करें you can't miss it. Moving on to the next chapter that is called centre of mass and collision. यहां से बच्चों को थोड़ा सा टफ लगता है आगे के सवाल करना, पर मैं आपको बता दूं centre of mass and collision में जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है that is called the calculation of centre of mass. इसको आप बिल्कुल भी मिस ना करें। इसके अंदर एक कैविटी प्रॉब्लम्स भी होती हैं कि एक ब्लॉक के अंदर से या फिर एक स्फीयर या फिर एक प्लेट के अंदर से मैंने कुछ सेक्शन को कट कर दिया है तो नई सेंटर ऑफ मास की लोकेशन क्या होगी, उन टाइप के प्रॉब्लम को आप बिल्कुल भी ना छोड़ें। Shifting of centre of mass, ये भी बहुत अच्छा सवाल होता है। बोट के अंदर जो बोट वाली प्रॉब्लम होती है, सेंटर ऑफ मास कितना शिफ्ट हो जाएगा, है ना, तो इन सब चीजों का बहुत अच्छे से ध्यान रखें, राइट। और आगे चलिए अगर आप, तो एक मोमेंटम कंजर्वेशन पे भी आप छोटे मोटे प्रॉब्लम कर सकते हैं, लेकिन अगर आप कोलिजन करोगे तो उसमें मोमेंटम कंजर्वेशन आप ऑलरेडी जानते होगे। तो इलास्टिक हेड ऑन कोलिजन और इनइलास्टिक हेड ऑन कोलिजन, इसको आप बहुत अच्छे से कर ले कोलिजन में बेटा। सिर्फ दो ही चीज, इलास्टिक हेड ऑन कोलिजन और इनइलास्टिक हेड ऑन कोलिजन, ठीक है। Moving on to rigid body dynamics, ये कई बच्चों को बहुत टफ लगता है तो ये पूरा का पूरा चैप्टर ही छोड़ के चले जाते हैं। बिल्कुल गलती नहीं करना है बेटा, अगर आपको करना है तो आप मेक श्योर करें calculation of moment of inertia जरूर करके जाएं, रोटेशनल इक्विलिब्रियम वाले सवाल आप जरूर देख के जाएं, एंड रोलिंग ऑन इंक्लाइन। वापस से बोलूंगा ये उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना यहाँ पे सेंटर ऑफ मास इंपॉर्टेंट था मेरे भाई, ठीक है। तो मेक श्योर करें आप इन दोनों टॉपिक्स को बहुत ही अच्छे से करें।
Now moving on to simple harmonic motion. Simple harmonic motion में जो सवाल होते हैं किस पे कि भैया इतने यहां से यहां तक पहुंचा है तो कितना टाइम लगेगा, एक वो वाला जो पहला सेगमेंट होता है एसएचएम का, और दूसरा सिंपल पेंडुलम के सारे केसेस आप जरूर देख लें। ये दो बहुत ही इंपॉर्टेंट है neet पॉइंट ऑफ व्यू से in case of simple harmonic motion. Now let us come to fluids. Fluids के अंदर भी कई प्रकार की फ्लूइड्स भी एक्चुअली आप देखें तो सरफेस टेंशन विस्कोसिटी बहुत अपने आप में बड़ा चैप्टर है, लेकिन again NEET point of view से आप प्रेशर कैलकुलेशन और बायंसी के ऊपर बहुत अच्छे से ध्यान दे सकते हैं। बायंसी खासकर मैं बोलूंगा, इस पे आराम से हर बार एक सवाल पूछता है बायंसी पे, ठीक है। तो बायंसी फोर्स के ऊपर आप अच्छे से प्रॉब्लम प्रैक्टिस जरूर करें बच्चों। चलिए अच्छी तो चलते हैं आगे और बात करते हैं हीट एंड थर्मोडायनामिक्स की। अब देखना ध्यान से, ये चैप्टर बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये चैप्टर जहां पे मैंने टिक लगाया है, ये चैप्टर तो आपको पूरा करना है, है ना, लेकिन इंपॉर्टेंट ग्राफ्स है, फंक्शंस है और कार्नॉट है। तीन चीज इसके अंदर इंपॉर्टेंट है। जितने ग्राफ के प्रॉब्लम होते हैं, जितने पीवीटी फंक्शंस वाले प्रॉब्लम होते हैं, पी दे रखा है, वी दे रखा है, टी निकालने को बोला है, कुछ भी निकालने को बोला है, राइट। तो ये तीनों चीजें आप बहुत अच्छे से करके चले, राइट, हीट एंड थर्मोडायनामिक्स के अंदर। Now moving on, coming to the next topic that is called waves. Waves के अंदर मैंने पूरा ही वेव लिया है। स्पेसिफिकली ये चार टॉपिक बिल्कुल भी मिस ना करें, organ pipe, air column, Doppler effect and Young's double slit experiment. मेरे भाई अगर तुमने ये मिस किया मैटर क्लोज हो जाएगा। ये चार टॉपिक तो बिल्कुल नहीं, खासकर खासकर क्या है, चारों टॉपिक ही, चारों टॉपिक ही इक्वल इंपॉर्टेंस के हैं, ठीक है। चलिए मूविंग ऑन टू इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, ठीक है। अब इलेक्ट्रोस्टैटिक के अंदर आपसे जो सवाल पूछे जाएंगे वो बेसिकली किस रीजन से होते जाता है बेटा, force and field calculation, potential calculation, Gauss law and its application, ये तीनों चीजें आपको आनी चाहिए। स्पेसिफिकली बोलूं तो पहला segment force and field calculation के बारे में आपको बहुत अच्छे से इंफॉर्मेशन होनी चाहिए ना, इनकी प्रॉब्लम प्रैक्टिस आप कर लीजिएगा। Moving upon to current and electricity, ये भी जैसे हीट एंड थर्मोडायनेमिक्स इंपॉर्टेंट था, ये चैप्टर भी आपको पूरा आना चाहिए बेटा। यहां से भी चार चार पांच पांच क्वेश्चन पूछ सकता है, I am repeating it again. पर स्पेसिफिकली कहां से, सर्किट वाले प्रॉब्लम, आर इक्विवेलेंट निकालने वाले, डिवाइस दोनों कौन कौन से वाले बेटा, एक पोटेंशियोमीटर आपको अच्छे से आना चाहिए और दूसरा गैल्वेनोमीटर एज एन एमीटर और वोल्टमीटर, ठीक है। और आखिरी आती है मोबिलिटी और कंडक्टिविटी के सिंपल सिंपल प्रॉब्लम जो फॉर्मूला बेस्ड होते हैं। कंडक्टिविटी का फॉर्मूला क्या होता है, मोबिलिटी का क्या होता है। Now moving on to capacitor, ये चैप्टर भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इस चैप्टर में एक्चुअली ज्यादा कुछ है नहीं। तो इस चैप्टर के अंदर आप जो ट्रांजिएंट एनालिसिस है इसकी, उसको पढ़ लें। आरसी सर्किट्स के बारे में डायरेक्टली फॉर्मूला है, उसको आप याद कर लें, उसके ग्राफ्स देख लें ध्यान से, और साथ ही में इसके जो सर्किट वाले प्रॉब्लम होते हैं सी इक्विवेलेंट वाले, वो भी आप जरूर ध्यान से देख लें। Moving upon to next important chapter that is called magnetic effect of current, that is इसके अंदर भी मैंने तीन चार टॉपिक तो लिख दिए हैं, लेकिन वापस से जहां पे मैंने स्टार लगाया है आप कोशिश करें कि पूरे के पूरे चैप्टर एकदम बेसिक से लेके अच्छे लेवल तक जरूर करें, राइट, क्योंकि ये चैप्टर्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपके neet पॉइंट ऑफ व्यू से। Now moving on to Magnetic effect of current, इसके अंदर क्या आता है बेटा, motion of a charge in a magnetic field, जो सर्कुलर मोशन कर रहा होता है, R equal to M V by Q B वाला कंसेप्ट। दूसरा calculation of magnetic field due to ring, rod, plate and sphere, ठीक है, सेम यही चीज वहां पे भी याद रखना आप, इलेक्ट्रिक फील्ड के अंदर calculation of electric field due to ring, rod, plate and sphere. And the last is earth as a magnetism, एक सवाल पक्का आएगा ही आएगा यहां से। Now moving on to modern physics and semiconductor physics. आप देख रहे होगे मैंने इसके अंदर कोई भी टॉपिक नहीं लिखा है। क्यों नहीं लिखा है? दिस इज द रीजन बेटा, सिर्फ इसलिए नहीं लिखा है क्योंकि आपको ये पूरा चैप्टर बहुत ही अच्छे से करना है। The next important chapter that you need to cover with full potential is modern physics and semiconductor. EMI में आप थियरी वाला पोर्शन बहुत अच्छे से कर ले, दो चार केसेस होते देख ले। एसी में आप स्पेसिफिकली ये तीन सर्किट एलआर, सीआर और आरएलसी, दैट्स इट। और कई कई बार आरएमएस वैल्यू निकालने को भी आता है एसी प्लस डीसी के साथ, तो वो भी देख लेना एक बार, है ना। एलसीआर, एलआर, सीआर और आरएलसी। इनफैक्ट आप आरएलसी देख लोगे तो ये दोनों अपने आप हो जाएंगे, एक को रिमूव करके। चलो ग्रेविटेशन, ये बहुत ट्रेंडिंग हो चुका है आज की डेट में, राइट, तो इंपॉर्टेंट भी हो चुका है। तो इसके अंदर ट्रेंडिंग क्या है बेटा, केपलर्स लॉ। तीनों लॉ अच्छे से पढ़ लेना, उस पर क्वेश्चंस कर लेना एक आध दो। ऑर्बिटल वेलोसिटी और एस्केप वेलोसिटी, मतलब पोटेंशियल एनर्जी कंजर्व करते हैं तब क्या क्या वैल्यू रहती है, उस चीज को जरूर देख लीजिएगा। Moving on to the last but not the least, unit dimension error. एक या दो सवाल इसके ऊपर रहते ही हैं, तो एरर्स के अंदर देख लेना आप, एरर वाले जो सवाल होते हैं, ठीक है, फंक्शंस दिए रहते हैं, इसके अंदर एरर कैसे होगा वो आप जरूर देख ले। और एक सवाल आपको यूनिट एंड डायमेंशन के बारे में जरूर होगा, ठीक है। तो देखिए मैंने कोशिश किया है, एक आखिरी चैप्टर और आता है बेटा, that is called optics, that is called geometrical optics. इसके अंदर कुछ टॉपिक्स हैं जैसे मिरर, फॉर्मूला बेस्ड एकदम है ना, मिरर, लेंस और रिफ्रैक्शन, ठीक है। इन दोनों के फॉर्मूला एप्लीकेशन और रिफ्रैक्शन के जो टोटल इंटरनल टीआईआर का जो कंसेप्ट है आप उसको भी जरूर देख लीजिएगा। तो कौन कौन से चैप्टर आपको नहीं छोड़ना है? Heat and thermodynamics, current electricity, magnetic effect of current, modern physics, semiconductor physics and the last but not the least kinematics भी आपको बिल्कुल नहीं छोड़ना है, क्योंकि वहां से भी बहुत सारे सवाल पूछे जा सकते हैं। ये चैप्टर तो आप कोशिश करें कि जो मैंने छह सात चैप्टर के नाम लिए हैं ये पूरी तरीके से आप कंप्लीट करें। बाकियों के मैंने आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक बता दिए हैं, तो अपनी प्रिपरेशन में इस वीडियो का जरूर यूज करें बेटा। और मैं आपको एक बार समय देता हूं, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, आप अगला स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और आप आखिरी स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। इसके बाद एक और है screenshot. So these are all your screenshots, तो सेव it in your phone, आप अपनी कॉपी में लिख लीजिए और मेक श्योर करें आप प्रिपरेशन इसी के अकॉर्डिंग करें। तो I hope आपको सेशन बहुत ही शानदार लगा हो और घबराए नहीं, निश्चिंत रहें। आप जितनी मेहनत कर रहे हैं उस मेहनत का कहीं ना कहीं आपको फल जरूर मिलने वाला है, राइट। लेकिन अब ये टाइम आ चुका है ताकि आप अपनी पूरी पोटेंशियल से अपनी पढ़ाई में जुड़ जाए बेटा, ठीक है, क्योंकि अब से एक महीने बाद हो सकता है लेट हो जाए, ठीक है। तो this is the right time you start revising the things out and giving your maximum effort to be a doctor.
सो, इसी के साथ I wish you all the luck for your preparation. That's it for today session. Thank you for patient listening.